मैट्रिक्स का ये सवाल JEE mains 2023 के एग्जाम में आया है। सवालों को करना इंपॉर्टेंट है, लेकिन सवालों को क्विकली करना सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप एग्जामिनेशन में बैठे हैं तो सवालों को कितना क्विक कर सकते हैं, कितना जल्दी से ऑप्शन को टिक कर सकते हैं, ये है सबसे इंपॉर्टेंट बात। तो ये जो प्रॉब्लम है, हम इसका सबसे क्विक Solution आपको देने जा रहे हैं। आप ध्यान दीजिए और मैं इसका Solution आपको बताऊं, आप मेरा Solution देखें, उससे पहले ये प्रॉब्लम आप खुद अटेम्प्ट करके देखें, कमेंट करके आंसर बताएं, उसके बाद मेरा Solution देखिएगा। यहां पे हमें adjoint of adjoint A square का डिटर्मिनेंट बताना है। इसको हम लिख सकते हैं डिटर्मिनेंट ए स्क्वायर की पावर n माइनस वन का होल स्क्वायर। यहां पे n क्या है, ये ए स्क्वायर का ऑर्डर है। अगर ए मैट्रिक्स का ऑर्डर थ्री है तो ए स्क्वायर का ऑर्डर भी थ्री होगा, तो n की जगह पे थ्री आ जाएगा। थ्री माइनस वन टू हो गया, टू का स्क्वायर फोर हो गया, टू का स्क्वायर फोर हो गया, फोर इंटू टू एट हो गया। ठीक है, पहले तो लिख देता हूं डिटर्मिनेंट ए स्क्वायर की power four. Determinant A square basically determinant A के स्क्वायर के बराबर है, तो ये हो गया डिटर्मिनेंट ए की पावर एट, डिटर्मिनेंट ए की पावर एट। अब मुझे डिटर्मिनेंट ए बताना है, ए मैट्रिक्स मेरे पास है। अब डिटर्मिनेंट ए को सोल्व करने का एक तरीका तो ये है कि आप इसको पूरा डिटर्मिनेंट एक्सपेंड कीजिए, सोल्व कीजिए या प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करके सोल्व कीजिए, मगर इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन थे एग्जाम में, आप इन ऑप्शंस को ध्यान में देखते हैं तो यहां पे नोट करने वाली बात है कि सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स हैं। सारे ऑप्शन जो हैं वो independent of X Y and Z हैं, मतलब एक्स वाई जेड पे ऑप्शन डिपेंड नहीं कर रहा, आंसर डिपेंड नहीं कर रहा। तो एक बात तो साफ हो गई कि डिटर्मिनेंट ए मेरा independent of X Y Z होगा। तो डिटर्मिनेंट ए मेरा independent of X Y Z है, तो इसका मतलब एक्स वाई जेड की कोई भी वैल्यू डाल दूं, एक्स वाई जेड की कोई भी वैल्यू डाल दूं, आंसर तो मेरा वही आना है। तो यहां पे अगर हम एग्जाम में बैठे हैं, क्विकली हमको टिक करना है, तो कोई स्मार्ट सी वैल्यू डाल दो आप एक्स वाई जेड की, ताकि आपका कैलकुलेशन बहुत फास्ट हो, आंसर बहुत फास्ट आए और खट से आप टिक कर दें। तो यहां पे एक्स वाई जेड की वैल्यू मैंने टू पुट कर दी, एक्स वाई जेड की वैल्यू सबकी टू पुट कर दोगे आप, तो मेरा जो डिटर्मिनेंट ए है, डिटर्मिनेंट ए है वो क्या हो जाएगा, टू टू पुट करके ये वन हो जाएगा, टू टू पुट करके वन हो जाएगा, टू टू पुट करके वन हो गया, यहाँ टू है, ये वन हो गया, ये वन वन एंड थ्री हो जाएगा। अब आप यहां पे देखिए R three goes to R three minus R one करते हैं, तो दिस माइनस दिस करोगे तो यहां जीरो बनेगा, दिस माइनस दिस करोगे तो यहां जीरो बनेगा, दिस माइनस दिस करोगे तो यहां पे बनेगा टू, और एकदम सिंपल है। उसके बाद इसको थर्ड रो से ओपन कर दोगे तो two into two minus वन हो गया, मतलब आंसर टू आ गया। डिटर्मिनेंट ए मेरा टू हो गया, टू की पावर एट मेरा आंसर आ गया, टू की पावर एट कर दिया मैंने टिक, डी इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे अननेसेसरीली इतने बड़े डिटर्मिनेंट को हैंडल करना बेवकूफी होगी। अगर हम एग्जाम में बैठे हैं तो सीधा यहाँ पे दिमाग चलना चाहिए कि यार एक्स वाई जेड की बहुत सिंपल वैल्यू डाल दें। यहाँ पे जैसे टू मैंने डाल दिया, फटाक से एक सिंपल डिटर्मिनेंट बना है, बहुत फास्ट यहाँ पे सोल्व हुआ है और खट से टिक हो गया। कितना स्पेस लिया देखो, थोड़ा सा यहाँ लिखना पड़ा, थोड़ा सा यहाँ लिखना पड़ा, और ये प्रॉब्लम तीस चालीस सेकंड में इजीली एग्जाम में बैठ के सोल्व किया जा सकता है। I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के वीडियोस लेकर के मैं फिर हाजिर हो जाऊंगा, तब तक के लिए बाय बाय।